प्रश्न तीन, सारणी पूरा कीजिए। तो प्रश्न तीन का पहला पहला है ए, प्रथम व्यंजक ए है और द्वितीय व्यंजक यानी ए गुना B plus C plus D, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे। यानी प्रथम व्यंजक से द्वितीय व्यंजक को गुना करना है, तो प्रथम व्यंजक ए है तो गुना का चिन्ह देंगे हम, और द्वितीय व्यंजक है B plus C plus D, यानी गुना करेंगे इसको, तो हो जाएगा देखिए ए गुना ए बी, यानी ए से पहले बी को गुना करेंगे तो ए बी, बीच में जोड़ का चिन्ह है तो यहाँ पे जोड़ का चिन्ह, ए गुना सी ए सी प्लस ए गुना डी ए डी, यानी इसका उत्तर हो गया A B plus A C plus A D. दूसरा दूसरा है x plus y, x plus y minus पाँच, प्रथम व्यंजक ये है, दूसरा व्यंजक है पाँच एक्स बाई, पाँच एक्स बाई। तो देखिए पाँच एक्स बाई से इन तीनों को गुना करेंगे एक एक करके, तो पाँच एक्स बाई गुना एक्स क्या हो जाएगा, तो पाँच एक्स बाई, एक्स यहाँ भी है एक्स यहाँ भी है, यानी पाँच एक्स स्क्वायर बाई प्लस का चिन्ह है तो प्लस पाँच एक्स बाई गुना बाई, यानी पाँच एक्स बाई का स्क्वायर, देखिए बाई गुना बाई क्या हो जाएगा, बाई का स्क्वायर, माइनस का चिन्ह है ये प्लस में है तो प्लस माइनस माइनस पच पचे पच्चीस एक्स बाई, यानी इसका उत्तर आ जाएगा पाँच एक्स स्क्वायर बाई प्लस पाँच एक्स बाई स्क्वायर माइनस पच्चीस एक्स बाई। तीसरा प्रश्न तीन का तीसरा, P गुना P है प्रथम व्यंजक, द्वितीय व्यंजक है छः पी स्क्वायर माइनस सात पी प्लस पाँच, यह है द्वितीय व्यंजक। तो देखिए P से पहले P से एक एक करके तीनों को गुना करेंगे तो P गुना छः पी स्क्वायर यानी छः पी का घात तीन, पी स्क्वायर गुना पी कितना हो जाएगा छः पी का घात तीन, ये माइनस है ये प्लस में है तो प्लस माइनस माइनस सात पी गुना पी क्या हो जाएगा, सात पी स्क्वायर, क्योंकि पी यहाँ भी है पी यहाँ भी है, तो पी गुना पी पी स्क्वायर, ये प्लस में है ये भी प्लस में, तो प्लस देंगे, पाँच गुना पी पाँच पी, तो ये हो जाएगा इसका उत्तर छः पी का घात तीन माइनस सात पी स्क्वायर प्लस पाँच पी। प्रश्न चार यानी प्रश्न तीन का चार, तो चार पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर गुना P square minus Q square, तो चार पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर से P square minus Q square को गुना करना है, प्रथम व्यंजक है चार पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, द्वितीय व्यंजक है P square minus Q square. तो देखिए चार पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर से पहले पी स्क्वायर को गुना करेंगे, तो पी स्क्वायर गुना पी स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो घात दो है यहाँ भी घात दो है, यानी दो दो चार, तो चार पी का घात चार क्यू स्क्वायर माइनस, यहाँ देखिए माइनस है ये प्लस में है, तो प्लस माइनस माइनस चार पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, तो चार पी स्क्वायर क्यू का घात दो गुना क्यू का घात दो क्या हो जाएगा, क्यू का घात चार, यानी इसका उत्तर आ चुका है चार पी का घात चार क्यू स्क्वायर माइनस चार पी स्क्वायर क्यू का घात चार। अब प्रश्न पाँच, तो प्रश्न तीन का पाँच प्रश्न है ए जोड़ बी जोड़ सी गुना A B C, A B C, यानी प्रथम व्यंजक है ए जोड़ बी जोड़ सी गुना द्वितीय व्यंजक है ए बी सी, तो ए बी सी गुना ए क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बी सी। देखिए ए बी सी गुना ए, तो ए गुना ए क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर और बी सी है तो ए स्क्वायर बी सी। अब ए बी सी गुना बी यानी A B square C, B Guna B B square होगा, तो ए बी स्क्वायर सी। अब सी से गुना करते हैं तो ए बी सी गुना सी हो जाएगा ए बी सी स्क्वायर। तो इस तरह प्रश्न तीन का पाँच तक हल कर लेंगे। प्रश्न चार, निम्नलिखित का गुणनफल ज्ञात करें। तो प्रश्न चार का पहला प्रश्न है सौ एक्स, सौ एक्स गुना शून्य दशमलव शून्य एक एक्स का घात चार माइनस शून्य दशमलव शून्य एक एक्स स्क्वायर। तो ये है प्रश्न, सौ एक्स गुना शून्य दशमलव शून्य एक एक्स का घात चार माइनस शून्य दशमलव शून्य एक एक्स स्क्वायर। तो इसको गुना करेंगे तो देखिए सौ एक्स को पहले इससे गुना करेंगे, किससे, इससे, तो हो जाएगा सौ एक्स गुना, अब देखिए दशमलव के बाद दो अंक है तो यानी इसको हम लिख सकते हैं एक बटा सौ, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है तो दशमलव हटाएंगे तो बटा में एक पे दो शून्य देना होगा, एक है यहाँ पे, शून्य दशमलव शून्य को अगर हटा दें तो क्या है, एक है, तो एक बटा सौ लिख लेंगे दशमलव हटाएंगे तो, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है, यानी एक बटा सौ एक्स का घात चार, इस तरह इसको लिख लेंगे। माइनस, यहाँ पे क्या है, माइनस का चिन्ह है, तो माइनस सौ एक्स, देखिए माइनस सौ एक्स माइनस सौ एक्स, माइनस है यहाँ पे, ये प्लस में है तो प्लस माइनस माइनस होता है तो माइनस देंगे, गुना, अब इसको लिख लेते हैं तो सौ एक्स गुना, अब देखिए यहाँ भी शून्य दशमलव शून्य को हटा दें तो एक है, यानी एक बटा, अब दशमलव हटाएंगे तो दशमलव के बाद दो अंक है, एक और दो, यानी दो अंक है दशमलव के बाद, तो एक पे दो शून्य देंगे क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है, एक्स स्क्वायर, इस तरह से लिख लेंगे। अब अब गुना में है तो सौ से सौ कट जाएगा, यहाँ भी सौ से सौ कट जाएगा क्योंकि गुना में है, तो x गुना x का घात चार क्या हो जाएगा, x का घात पाँच, देखिए x गुना x का घात चार यहाँ पे बचा, सौ से सौ तो कट चुका है, तो x का घात पाँच हो जाएगा, x गुना x का घात चार क्या हो जाएगा, x का घात पाँच माइनस, माइनस का चिन्ह देंगे, x गुना एक्स स्क्वायर, x गुना एक्स स्क्वायर यानी x का घात तीन, तो इसका उत्तर होगा x का घात पाँच माइनस x का घात तीन। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। देखिए गुना में था सौ एक्स माइनस सौ एक्स गुना एक बटा सौ एक्स स्क्वायर, इसलिए सौ से सौ कट जाएगा तिरछा, जैसे यहाँ पे काटे हैं, बस यहाँ इधर जगह नहीं है तो हम नीचे लिख लिए थे यहाँ पे।
बी। ये देखिए ए था, प्रश्न चार का ए था, हम पहला लिख दिए थे ए। बी हल करेंगे अब, तो बी है माइनस एक्स बाई जेड गुना दो x y plus y z, तो माइनस एक्स बाई जेड गुना दो एक्स बाई क्या हो जाएगा, तो ये माइनस में ये प्लस में है तो माइनस, अब दो लिख लेंगे सबसे पहले क्योंकि दो है यहाँ पे। अब एक्स गुना एक्स क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई गुना बाई बाई स्क्वायर जेड, इस तरह से लिख लेंगे। अब यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है तो plus minus minus x by z Guna by Z, तो सबसे पहले एक्स लिख लेंगे, बाई गुना बाई बाई स्क्वायर, जेड गुना जेड जेड स्क्वायर, यानी इसका उत्तर हो गया माइनस दो x square y square z minus x y square z square. प्रश्न सी, तो सी में है minus A B plus A C minus B C Guna minus A B, ये है प्रश्न। तो minus A B plus A C minus B C Guna minus A B, अब माइनस ए बी गुना माइनस ए बी, देखिए अब माइनस ए बी से इन तीनों को बारी बारी से गुना करेंगे तो माइनस ए बी गुना माइनस ए बी, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस ए बी गुना A B, A square B square, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया तो कोई चिन्ह यहाँ पे नहीं देंगे। ए बी गुना ए बी तो ए गुना ए ए स्क्वायर, बी गुना बी बी स्क्वायर। अब यहाँ माइनस है यहाँ पे प्लस है, देखिए यहाँ माइनस है यहाँ पे प्लस है, तो plus minus minus A B गुना ए सी, तो ए गुना ए ए स्क्वायर, ए गुना ए ए स्क्वायर, बी है यहाँ पे तो बी लिख देंगे और सी है यानी ए स्क्वायर बी सी हो जाएगा, माइनस ए बी गुना प्लस ए सी। अब माइनस है यहाँ पे, यहाँ भी माइनस है तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस ए बी गुना बी सी, ए बी गुना बी सी, तो ए सबसे पहले लिखेंगे, बी गुना बी बी स्क्वायर और सी, यानी इसका उत्तर हो गया A square B square minus A square B C plus A B square C. प्रश्न डी, तो प्रश्न है माइनस तीन ए स्क्वायर माइनस चार ए एक्स प्लस पाँच एक्स स्क्वायर गुना माइनस ए स्क्वायर एक्स का घात तीन। यह है प्रश्न, माइनस तीन ए स्क्वायर माइनस चार ए एक्स प्लस पाँच एक्स स्क्वायर गुना माइनस ए स्क्वायर एक्स का घात तीन। अब इसको गुना करते हैं तो माइनस ए स्क्वायर एक्स का घात तीन से इन तीनों को गुना करेंगे बारी बारी से, तो माइनस ए स्क्वायर एक्स का घात तीन से माइनस तीन ए स्क्वायर को गुना करेंगे तो सबसे पहले हो जाएगा, यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो तीन लिख लेंगे सबसे पहले। अब ए स्क्वायर गुना ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए का घात चार, ए का घात चार, क्योंकि ए का घात दो गुना ए का घात दो, तो दो दो चार हो जाएगा, जुट जाएगा घात। अब यहाँ पे है एक्स का घात तीन, तो लिख देंगे एक्स का घात तीन। अब देखिए यहाँ माइनस है यहाँ भी माइनस है, तो माइनस माइनस होता है प्लस, चार ए एक्स गुना ए स्क्वायर एक्स का घात तीन, तो सबसे पहले चार लिख देंगे, ए गुना ए स्क्वायर यानी ए का घात तीन हो जाएगा, यहाँ दो है यहाँ पे घात एक है, कुछ नहीं है तो, तो चार ए का घात तीन एक्स गुना एक्स का घात तीन यानी एक्स का घात भी चार हो जाएगा, क्योंकि यहाँ तीन है और यहाँ पे एक घात है, कुछ नहीं है तो एक घात है, तो एक्स का घात चार हो गया, तीन एक चार। अब यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस पाँच एक्स स्क्वायर गुना ए स्क्वायर एक्स का घात तीन है, तो सबसे पहले पाँच लिख लेंगे। अब देखिए ए स्क्वायर सबसे पहले लिख लेंगे, अब एक्स स्क्वायर गुना एक्स का घात तीन, तो तीन दो पाँच यानी एक्स का घात पाँच हो जाएगा, घात जुट जाएगा, तीन एक्स का घात तीन गुना एक्स का घात दो यानी एक्स का घात पाँच हो जाएगा, तो ये हो जाएगा इसका उत्तर तीन ए का घात चार एक्स का घात तीन जोड़ चार ए का घात तीन एक्स का घात चार माइनस पाँच ए स्क्वायर एक्स का घात पाँच। तो इस तरह से प्रश्न चार हल कर लेंगे।